हलो स्टुडेंट्स वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल आज मैं आपको समझाने वाला हूँ चैप्टर सिक्स लाइफ प्रोसेस आप लोग ने काफी सारे जन्ने मुरे पस डिमांड की थी के सर लाइफ प्रोसेस का मतलब साइन्स का IMP निकाल दो तो भाई मतलब यह जो I Importance पर मेरे Experience पर PYQ देखके Reduction के According यह सारे Questions रेडी किये हैं मतलब IMP Questions मैंने बनाये हैं ताकि आप लोग की Help हो सके अब मैंने सोचा है कि हर 24 गंटों बाद एक वीडियो अपलोड होगा जिसके अंदर Chapter wise आप लोग को Question दिये होगे मतलब आज यह वीडियो अगर अभी 9 बज आएगा वो कोई Next Chapter का होगा उससे क्या होगा हर 24 गंटे में आपको उतना टाइम मिलेगा कि आप यह सारे Questions learn कर सकोगे यानि आप Practice कर सकोगे मैंने Science के Most IMP Questions आप मांग रहे थे दे दो Sir IMP Questions दे दो करा दो यह करा दो तो आज आपके सामने लेकर आ गया हो Science के Most IMP Questions मेरी तरफ स आपके लिए बड़ा Surprise ले भारी Surprise आपके लिए तो यह सारे Important Question है अब ऐसे ही नहीं दूँगा मैं आपको Important Question इसी के साथ एक बड़ा Surprise और लाया हूँ कि मैं आपको Digest के अंदर से सारे Questions टिक करवा दूँगा मैंने Digest के अंदर ढून भी लिये है कि आपकी नवनीत की Digest मैं G GACB की बात करा हूँ फिट से मैं Repeat करता हूँ नवनीत के अंदर GACB की Digest आप लोग जो यूज करते हो उसके अंदर मैंने ये सारे Questions ढूण लिये हैं और वो आज आपको मैं टिक करवाने वाला हूँ लेकिन ये सिर्फ एक Important Question का List है जो आपको Exampt के वक्त हेलफुल रहेगा Science पढने के लिए चलिए आपकी उत्सुकता को ना बढ़ाते हुए आपके सारे जितने भी के अंदर Question है जो मैंने निकाले है उसका मैं Solution आपको दे देता हूँ चलिए First Question से Start करते है What a life process? Explain some important life process in which are needed for the living being तो देखे ये आपकी digest का Page No.8 Question No.3 है कौन से Page No.8 पर है Question No.3 What a life process? Explain important life process which are needed Next है Explain in detail different types of modes of nutrition in living being Next क्या है different types of modes of nutrition in living being तो आप लोगको यहाँ पर दो चीज़े explain करनी पड़ेगी एक रह जाएगा Autotropic Nutrition और दूसरा आपको explain करना पड़ेगा Heterotropic Nutrition तो देखे वो है आपका Page No.9 वहाँ पर आपको मिल जाएगा Autotropic का Short Note दिया हुआ है Question No.10 में और उसके बाद आप लोग को दूसरा जो आंसर है वह आप लोग को Page No.13 के उपर write a Short Note on Heterotropic Nutrition वापस एक बार repeat कर देता हूँ एक आपको मिल जाएगा Page No.9 वहाँ पर Question No.10 Autotropic का Short Note दिया हुआ है और दूसरा है Page No.13 Question No.17 Heterotropic Nutrition का दिया हुआ है देखो आप लोग गौर भी करते रहे ना मैं सारी चीज़े step by step बता रहा हूँ तो लिखते जाना विकाज इसका PDF आप तक एक बार पूरा upload हो जाएगा फिर पहुचेगा तो आप लोग comment में लिखो के sir PDF बेज़ दो तो मैं पूरा complete करूंगा science बाद में ही इसका PDF आप तक भेज दिया जाएगा तब तक के लिए आप लोगो ऐसे ही टिक करना पड़ेगा तो आप कितना भी को कर लो PDF नहीं आ सकेगा because जब तक मैं पूरा science complete नहीं कर लेता हूँ next देखिए what is photosynthesis and least the event take place in the process of giving equation of photosynthesis तो देखिए ये है आपका page number 10 question number 11 वापस repeat करता हूँ page number 10 question number 11 देखो ये आपका question answers भी बनेंगे और आपके objective type भी इसमें से ही बन सकते आपको reaction पूछ लिया ये reaction का balancing पूछ लिया तो आप लोग देखो हर question में कुछना कुछ आपको नया मिलता रहेगा तो आपका ये है page number 10 question number 11 next है explain the role of stomata वो ही page number 11 question number 14 explain the role of stomata page number 11 question number 14 next है how amoeba obtain their nutrition देखो इसमें दो है amoeba या paramotion हो सकता है या single cell बोल सकते है तो page number 13 page number 13 question number 18 इसमें आपको इस तरह से भी question आ सकता है कि single cell कैसे obtain करते है या paramotion कैसे obtain करता है तो आपको सारी condition में यही लिख कर बताना है next आगे चलते है explain the need label digest your system and label it and explain it देखो यह आपका दिया हुआ है same page number 13 question number 19 देखो इसमें explain भी किया है इसका structure भी समझाया है तो मैंने पूरा एक ही कर दिया आपको इसके अंदर से mcq भी बना सकते है true or false भी बना सकते है छोटे questions भी बन सकते है मतलब पूरा process मतलब वही starting from question number 19 और question number 20 दोनों ले ना सिर्फ 19 मतले ना 19 में सिर्फ diagram है 20 में पूरा उसका explanation है तो A to Z आपको पढ़ना पड़ेगा मैंने आपको काफी detail में पूरा digestive system अच्छे से समझाया था तो आपको पूरा करना पड़ेगा next है difference between autotropic nutrition and heterotropic nutrition the difference between heterotropic and autotropic nutrition question number 22 page number 15 page number 15 पर question number 22 में देख सकते हैं आप लोग आप लोग को मिल जाएगा autotropic nutrition और heterotropic nutrition next है what is the role of hydrochloric acid in our stomach and what is the function of enzyme page number 16 question number 24 and 25 question number 24 और 25 पर आप लोग देख सकते हो आप लोग को ये दोनों चीज़े दी हुए है role of hydrochloric acid और what is the function of enzyme next है explain the exchange of gases in plant explain the gases in plant page number 18 question number 30 question number 30 पर आप लोग देख सकते हो explain the exchange of gases in plants ठीक है next है explain with a neat label diagram of respiratory system तो आप लोग देख सकते हो वह आप लोग को दिया हुआ है question number 32 question number 32 के उपर आप लोग देख सकते हो पूरा आप लोग को फेपड़े लोग का diagram दिया है फेपडे बनाने के बाद पूरा आप लोग को explanation दिया है आप मेरी PPT का मतलब video भी देख सकते हो उसके अंदर भी मैंने इस चीज़ को क्या किया है explain किया हुआ है next है what is respiration explain the different types of respiration तो देखो आप लोग को वो दिया हुआ है question number 7 page number 17 question number 27 उसका different ways भी हो सकता है यहां पर देखो different ways to release energy in the material breakdown of the glucose and different pathway वो भी हो सकता है and types of respiration तो there are two types anaerobic respiration and aerobic respiration तो यह भी आप लोग explain कर सकते हो यह पूरा answer यहां पर आप लोग को दिया हुआ है देखो इसके बाद आपका hard topic था वो topic पूरा निकाल दिया है तो मैंने इसके उपर से आप लोग को कोई भी question आप लोग को दिये हुए नहीं है next आता है आप लोग 56 most IMP है यह आपको पूछते में ही आता है बहुत बार पूछा गया है तो इसको काफी अच्छे से कर लेना next है explain the structure of nephron वहीं question number 57 same page number पर आप लोग को दिया हुआ है and last उसके बाद दिया हुआ है next है आपका define ultra filtration देखो यह आप लोग को खुड ढूंड के करना पड़ेगा because यह आपकी textbook के अंदर मिल जाएगा ultra filtration के definition है या तो मेरा pdf देख लेना उसके अंदर भी यह दिया हुआ है और उसके बाद आप लोग को next दिया हुआ है difference between aerobic respiration and anaerobic respiration page number 29 question number 8 वहाँ पर आप लोग को इसके difference between मिल जाएंगे aerobic and anaerobic respiration तो यहाँ पर मेरी तरफ से मैंने पू chapter का IMP आपको कैसा लगा है जरूर बताना और भाई मैं already आपको समझा दू कि मैंने जो दिया है वो मेरे experience पर दिया है sample paper के according निकालने की कुशिश की है आना नहीं आना second number की बात है लेकिन आप exam के time पर पढ़ सको ऐसा कुछ मैंने यह structure बना कर आपको दिया है और आप चाहो वीडियो अच्छा लगा है तो like कर देना अपने friends को जरूर बताना कि GACB English Medium के लिए काफी एसर है बहुत आपके लिए मैनत कर रहे है तो share जरूर कर देना thank you so much for watching